तो चलो प्यारे बच्चों, आज हम पवित्र माँ, कौन है पवित्र माँ? कलीसिया की माँ, पवित्र माँ, कलीसिया की माँ माता मरियम, इसके बारे में सुनेंगे। माँ, माँ कैसी है, क्या है, एक माँ के क्या-क्या कर्तव्य है, माँ का जीवन में कितना मूल्य है, ये हम आज पढ़ेंगे। माँ के रूप में हम माता मरियम को देखें, माता मरियम को हम अपने जीवन में अपनाएं, माता मरियम का नमूना हम हमारे जीवन में उतारें। इसके लिए हम प्रार्थना भी करेंगे और एक माता मरियम का छोटा सा गीत गाएंगे जो हमारे लिए, हमारे जीवन के लिए और हमारे ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए वो हमारे लिए नमूना है। तो हम भी दूसरों के लिए नमूना बने। <clears throat> हे मरिया प्रभु की माँ, शरण में तेरी आई है। हे मरिया सबकी माँ, शरण में बिनती लाई है। हे मरिया धन्य कुंवारी, ईश दुलारी, जग में न्यारी मेरी माँ, मेरी माँ, सबसे प्यारी मेरी माँ। हे मरिया प्रभु की माँ, शरण में तेरी आई है। हे मरिया। हाँ, तो बच्चों, माता मरियम पवित्र, निष्कलंक, निष्पाप, निर्दोष, हम निर्दोष जीवन बिताया। एक नमूना हमारे जीवन में एक नमूना है, उसके जीवन किस तरह से उन्होंने जिया, तो हम उनसे एक नमूना लेना है और माता मरियम जैसे जिया वैसे हमें अपने जीवन में उसे लागू करना है। तो जब माता मरियम क्रूस के नीचे खड़ी थी। प्रभु की दर्दनाक मृत्यु के बाद प्रभु यीशु को जिस तरह से मारा गया था, क्रूस पर ठुका दिया, इसकी साक्ष्य थी माता मरियम। उसने अपने आंखों से अपने पुत्र को मरते हुए क्रूस पर देखा। क्रूस के नीचे खड़ी थी, वो प्राण पीड़ा में थे, तब माता मरियम क्रूस के नीचे खड़ी थी। माता मरियम, उसकी बहन क्लोपस की पत्नी मरिया, मरिया मगदलीना और शिष्य साथ वो खड़ी थी। वो देख रही थी प्रभु यीशु के मृत्यु को। तब प्रभु पीड़ा में, वेदना में थे। तब अपने माँ से कहा, भद्रे ये तेरा पुत्र, और शिष्यों को देखकर कहा, ये तुम्हारी माँ है, ये तुम्हारी माँ है। तब से माता मरियम हमारी माँ हो गई, सारी दुनिया की माँ हो गई, संतों की महारानी हो गई। ये है माता मरियम का गुण। माता मरियम ने एक निष्पाप जीवन बिताया, निष्कलंक थी, पाप रहित थी वो। तो प्रभु ने उसे, पिता ने उसे चुन लिया कि प्रभु यीशु की माँ बनने के लिए, क्योंकि वो निष्कलंक थी, पाप रहित थी। इसलिए हम उसका 8 दिसंबर को निष्कलंक गर्भागमन का त्योहार मनाते हैं। माता मरियम के विशेष गुण हमें आज सीखना है। माता मरियम एक साधारण बालिका के रूप में थी। उसके माता-पिता धर्मी थे। धर्मी होने उन बहुत दिनों से उनको संतान नहीं थी। उनके माता हन्ना और जोखिम वो बहुत प्रभु यीशु की दिन रात सेवा करते थे, प्रार्थना किया करते थे, मंदिर जाते, उनके चौखटों पर प्रार्थना करते रहते अपने एक संतान के लिए। लेकिन बहुत दिनों तक जब उनको संतान नहीं थी तो उन्होंने प्रभु को कोसा नहीं, प्रभु से प्रश्न नहीं किया कि हे प्रभु, कि मैं तुम्हारी इतनी सेवा करती हूँ, तुम्हारे चौखटों पर रगड़ती हूँ, लेकिन मुझे एक भी संतान नहीं है। ऐसा उसने नहीं कहा। दिन रात वो मंदिर की चौखटों में प्रार्थना सेवा में अपना जीवन बिताते थे। इसका फल देखो, चमत्कार के रूप में माता मरियम उसके गोद में आ गई। यह है उसके प्रार्थना का फल। दान के रूप में जो बीज उन्होंने बोया, उस बीज के रूप में माता मरियम हमें निष्कलंक माता मरियम मिल गई। तो यह है चमत्कार, उसके प्रार्थना का फल। तो माता मरियम ऐसे आदि पाप रहित उनका जन्म हो गया। इसलिए हम 8 दिसंबर को निष्कलंक गर्भागमन का त्योहार मनाते हैं। माता मरियम एक साधारण बालिका के रूप में उनका जन्म हो गया। माता मरियम को प्रभु यीशु ने जब उनको मा-, माता के रूप में चुना, प्रभु यीशु की माँ होने के लिए चुना, स्वर्गदूत ने उन्हों-, उन्हें संदेश दिया कि तू प्रभु यीशु की माता बनेगी। तब वो ना डरी ना घबराई, प्रभु यीशु को अपने जीवन में ग्रहण करने की कृपा और वरदान उन्होंने प्राप्त किया। गौशाला के बेथलेहम के गौशाला में उन प्रभु यीशु को उनको जन्म देना पड़ा। दुख पीड़ा सहन करते हुए यूसुफ के साथ उन्होंने प्रभु यीशु का पालन पोषण किया और उन्होंने सार्वजनिक प्रभु यीशु के सार्वजनिक जीवन में उनका साथ देती रही, प्रभु यीशु के साथ खड़ी थी और वो अपने प्रभु यीशु के दुख, मरण, पीड़ा उसमें सहभागी हो गई। प्रभु यीशु की दर्दनाक मृत्यु उनके आंखों के सामने हो गई, वो उसका साक्ष्य है। प्रभु यीशु के मृत्यु के बाद शिष्य घबराकर अपने कमरे में बंद होकर प्रार्थना कर रहे थे, डर के मारे। तब माता मरियम उनके साथ थी, उन्हें सांत्वना, उन्हें धैर्य प्रदान कर रही थी। उनके हर एक प्रकार की सहायता उन्होंने दिया। यह है माता मरियम का जीवन। माता मरियम ने दुख तकलीफों में भी अपने साहस को टूटने नहीं दिया, हिम्मत के साथ हर प्रकार का मुसीबतों का सामना किया। ये हमारे लिए नमूना है, ये हमारे लिए नमूना है। जो भी करना है, जो भी अपने जीवन में जितना भी तुम कर सकते हो, अपनी शक्ति के अनुसार तुम कर सकते हो, लेकिन उसके बाद माता मरियम और ईश्वर आपको जो देना है वो दे देंगे। तो यह है उनके माता मरियम के प्रति उनका विश्वास। हमें जितनी भी शक्ति, हम, हमसे जो भी हो सकता है वो हमको करना है।
उसके बाद जो हमें देते हैं माता मरियम और ईश्वर, वो माता मरियम और ईश्वर के हाथों में सौंप देते हैं। इसलिए हमें मांगना है, हमें जो भी करना है करते ही रहना है, उसमें थकना नहीं है। एक बार मांगा तो नहीं मिला, दूसरी बार मांगा तो नहीं मिला, तीसरी बार मांगा तो मांगते रहना है। उसकी मध्यस्थता लेनी है। जैसे हम माँ से मांगते हैं, एक बार नहीं मांगते, दूसरी बार नहीं, लेकिन बार बार मांगने से हमें माँ से मिल ही जाता है। वैसे हम अपने माँ से मांगते हैं, वैसे ही माता मरियम से मांगना है, क्योंकि माता मरियम है हमारी मध्यस्थ नमूना है। इसीलिए माता मरियम हमारी कलीसिया की माँ है। सबसे महत्वपूर्ण बात है विनती माला। रोज संध्या वंदना में विनती माला करना जरूरी है। इस विनती माला में हम दुख का भेद, महिमा का भेद, प्रकाश का भेद ये बोलना है। माता मरियम की रोजरी माला करना अति आवश्यक है। माता मरियम का जो उसके प्रति हम भक्ति और श्रद्धा दिखाते हैं, उस पर हमें गौर करना है, उसका अपमान नहीं करना, क्योंकि हमें उसी सीढ़ी से जाना है। उसी सीढ़ी से माता मरियम है हमारे लिए एक मध्यस्थ। उस मध्यस्थ के द्वारा हम स्वर्ग पहुंच सकते हैं। संत अम्ब्रोस जो कलीसिया के विद्वान हैं, वो कहते हैं कि माता मरियम स्वर्ग जाने की सीढ़ी है। माता मरियम स्वर्ग जाने की सीढ़ी है। उसी सीढ़ी से प्रभु यीशु नीचे उतर कर आए और माता मरियम के द्वारा हम उसी सीढ़ी से चल जाने वाले हैं। सब, सब हम जाने वाले हैं। तो उन्होंने अपने पुस्तक में लिखा है कि माता मरियम एक सीढ़ी है हमें स्वर्ग में जाने के लिए। तो किस तरह से नमूना हम बन गए हमारे लिए माता मरियम, किस तरह से हम माता मरियम के द्वारा स्वर्ग जा सकते हैं। माता मरियम हमारी मध्यस्थता है, तो हमें भूलना नहीं है। माता मरियम की जपमाला करना भूलना नहीं है। संध्या के समय माता मरियम को मध्यस्थ रखना भूलना नहीं है। हमें जित जरूरत है तो हमें हमारे लिए प्रभु यीशु से वो मध्यस्थ रहती हैं। हमें सम्मान पूर्वक माता मरियम को आदर और सत्कार देना है। जैसे हम अपने माता-पिता से आदर और सत्कार करते हैं, वैसे माता मरियम को आदर और सत्कार से प्रा-, प्रार्थना करना है।
प्रभु का गुणगान गाना, प्रभु के लिए कितना हम चाहते हैं, प्यार करते हैं, वो हमें माता मरियम से सीखने के लिए मिलता है। तो प्यारे बच्चों, मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि माता मरियम पवित्र है, पवित्र माँ है, वो हमारे कलीसिया की माँ है, हमारे लिए सब कुछ करने के लिए तैयार है, लेकिन हम उनके लिए क्या कर सकते हैं, कैसे हम उनके पास पहुंच सकते हैं? तो माता मरियम की रोजरी माला, इसको ध्यान रखना है। माता मरियम, जब हम रोजरी माला करते हैं तो जैसे उसमें मोती होते हैं, जुड़ जुड़े रहते हैं उस मोतियों में, वैसे ही हम कलीसिया से जुड़े रहते हैं। उसमें एक का भी सर्वनाश नहीं हो सकता है। किसके द्वारा? माता मरियम के रोजरी माला द्वारा। उस रोजरी माला के रोजरी माला में जो मोती होते हैं उसके जैसे हम कलीसिया में जुड़े रहते हैं, टूटने नहीं देते। वो रोजरी माला टूटने नहीं देती। जैसे उसमें बंधे रहते हैं वैसे हम भी कलीसिया में बंधे रहते। तो चलो, माता मरियम के बारे में हमने सीखा है तो वो उसको अपने जीवन में लागू कीजिए और माता मरियम की रोजरी माला करना मत भूलिए।